जो आदनी इतनी तीवड़ता और कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है वो ऐसा इसले नहीं कर रहा है कि उसे फल नहीं चाहिए प्रॉब्लम ये है कि आपने कृष्ण की बात को राजा के सेवक के शब्दों में सुना है आप जीवन में चाहे जो भी करना चाहें आपके लक्ष होते हैं चाहे आर्ट हो, म्यूजिक हो, आध्यात्म हो, राजनीती हो, बिजनेस हो आपको लगता है आप कुछ भी महत पूर्ण कर पाएंगे वो बस यही तो कह रहे हैं भगवत किता में आभगवान श्री कृष्णा हमें फल की चिंदा छोड़ कर कोशिश करते रहने का उपदेश देते हैं पर मुझे काम करते जाना और नतीजों पर ध्यान ना देना बहुत जादा मुश्किल लगता है और मैं जानना चाहती हूँ कि हम यह कैसे करें बिना फल के बारे में सोचे कैसे बस प्रयास करते रहें मैंने किसी भी शास्त्र को ठीक से नहीं पढ़ा है यह दुर भागे पून है पर मुझे कहना पढ़ेगा मैंने गीता भी नहीं पढ़ी है पर हम जानते हैं कि कृष्ण के जीवन में ऐसा लोग सोचते हैं कि कृष्ण यानि मक्खन, लड़कियां और बांसुरी पर आपको यह समझना चाहिए यह सारी चीजें तब हुई जब वो सोला साल के थे तो सोला के बाद उन्होंने एक बहुत ही कमिट्मेंट भरा जीवन जिया उनका कमिट्मेंट था उस समय की राजनितिक प्रक्रिया और आध्यात्मिक प्रक्रिया को जोड़ना क्योंकि उन्होंने देखा कि जब तक सत्ता पर बैठे हुए लोगों में जीवन की एक बड़ी समझ नहीं पैदा होती और वो अपनी पहचान में सभी को शामिल नहीं करते ऐसे नहीं कि बस मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरा पती, मेरी पत्नी और ये सब जब तक आपकी अपनी पहचान की समझ बड़ी नहीं हो जाती सिर्व तभी आपको सत्ता की ताकत मिलनी चाहिए नहीं तो ब्रष्टाचार होने लगेगा लोग कहते हैं सत्ता ब्रष्टाचार है सत्ता ब्रष्टाचार नहीं है सीमित पहचान ब्रष्टाचार है उनको लगता है वो सही काम कर रहे हैं और वो हर समय भयानक काम कर रहे हैं क्यूंकि उनकी पहचान इतनी चोटी है तो Krishna इसे बदलने की कोशिश कर रहे थे ये उनके पूरे जीवन का मिशन था और वो हमेशा फल को पाने के लिए काम करते रहे जो आदमी इतनी तीवरता और कमिट्मेंट के साथ काम कर रहा है वो ऐसा इसले नहीं कर रहा कि उसे फल नहीं चाहिए जाहिर है वो फल के लिए काम कर रहे है प्राब्लम ये है कि आपने Krishna की बात राजा के सेवक के शब्दों में सुनी है और किसी ने आपको नहीं बताया उन्होंने केवल अरजुन से बात की अरजुन ने कभी नहीं बताया वो उस घटना के बाद 36 साल और जीवित रहे पर उन्होंने कभी Krishna की बतायी वे बातों के बारे में एक शब्द नहीं कहा क्या आपने कहीं सुना है वो एक राजा थे पर एक बार भी उन्होंने ये नहीं कहा कि Krishna मुझे युद्ध के मैदान में ये बताया था एक बार भी नहीं तो जो कुछ भी आपने सुना है वो केवल संजय से सुना है जो कि राजा के एक सेवक थे आपको राजा के सेवक के गुण को समझना चाहिए वो बड़े भरोसे मन्द होते हैं देखिए अगर आप मान लिजे आपके पती या पत्नी या बच्चों ने कुछ देखा और वो आकर आपको बताएंगे वो अपनी तरफ से कुछ मसाला जोड़कर आपको बताएंगे ऐसा होना हर इंसान के लिए स्वभाविक है उनकी अपनी राएं, विचार, दूसरी चीज़ें अपने आप उनकी बातों में शामिल हो जाएंगी पर राजा का सेवक ट्रेंड होता है कि वो कभी अपनी राएंगे न जोड़े वरना उसका सिरकलम होगा वो एक-एक शब्द वैसा ही दोहराएगा जैसा कहा गया है तो वो एक तरह के राचीन टेप रिकॉर्डर है वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं और बस राजा को बता रहे हैं कृष्णी ये कह रहे हैं पर कोई संदर प्रसंग नहीं है जब दो लोगों के बीच बहुत गहरा संबन्ध होता है तब बाते अलग तरह की होती है अगर दो प्रेमी कुछ कर रहे हैं एक दूसरे से बातें कर रहे हैं तो शायद किसी को लगे वो लड़ रहे है पर उनका लव अफ़ेर चल रहा है तो ये कृष्ण और अर्जुन के बीच एक लव अफ़ेर जैसा है क्योंकि वो एक दूसरे को बहुत घनिष्टिता से जानते है तो वो एक खास तरह की भाशा में बोल रहे हैं और राजा का सेवक होने के नाते संजय एक-एक शब्द सुनकर संदर्ब को जाने या उसको अनभव के स्तर पर समझे या जाने बिना संजय बता रहे हैं और अब ये समझने के बाद देखे, मूल रूप से बात बस इतनी सी है आप जीवन में जो भी करना चाहते हैं, आपके लक्ष होते हैं आप किस तरह के लक्ष बनाएंगे, अभी आप युनियर्सिटी में हैं आप किस तरह के लक्ष बनाएंगे जितना आप पहले से जानते हैं, आप उसे थोड़ा बहुत बढ़ा चड़ा देंगे और सोचेंगे ये आपके जीवन का बड़ा लक्ष है आम तोर पर लोग इसे ambition कहते हैं, मैं इसे constipation कहता हूँ क्योंकि आप जीवन को थोड़ा थोड़ा करके संभालने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल कब्स की तरह अगर आपका एक लक्ष है, तो आपका लक्ष कोई बिल्कुल नई चीज नहीं हो सकता आप जो पहले से जानते हैं, आपका लक्ष बस उसका एक बड़ा रूप होगा, है या नहीं क्या आप कोई ऐसा लक्ष सोच सकते हैं, जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते ये कैसे संभव होगा तो वो क्या कह रहे हैं, समझेगा कि आपने एक दिशा चुन ली है लेकिन आपको प्रोसस को लेकर समर्पित होना पड़ेगा वरना लक्ष केवल एक भ्रहम रह जाएगा अगर आप, आप भी आप एक काम कीजे ऐसा कीजे, बस ये वाली सांस मत लीजे अगली वाली लीजे, मैं देखू तो मैं नहीं कर सकती बस यही तो वो कह रहे हैं वो कह रहे हैं, ये कदम ठीक से उठाए बिना आप लक्ष के बारे में भ्रहमित होने लगते हैं ऐसे कैसे चलेगा योग में हम इसे बहुत सरलता से कहते हैं हम कहते हैं, अगर आपकी एक आँख लक्ष पर हो तो रास्ता ढूणने के लिए बस एक ही आँख बचेगी ऐसा करना बेकार है, बस तो वो ये कह रहे हैं कि लडाई में अगर आप सक्षम नहीं है तो ऐसा नहीं है कि आपका इंक्रिमेंट या प्रोमोशन नहीं हो पाएगा आप बस मार दिये जाएंगे लडाई के बीच में अगर आपने कम्मे हैं तो आपको लगता है आप बस अपने मार्क्स वगरा खोदेंगी क्या आप बस अपने ग्रेड्स वगरा खोदेंगी नहीं, आप उसी शाम गार दिये जाएंगे तो क्रिश्नों नहीं बता रहे हैं क्योंकि अर्जन बोल रहे हैं मैं इन सभी लोगों को मार कर कैसे राजा बन जाऊँ वो कहते हैं आप अभी राजा बने नहीं है आपको पहले इस आदमी को ठीक से तीर मारना होगा वरना आप राजा नहीं आच शाम आपको गार दिया जाएगा क्रिश्ण बस उन्हें यही बताने की कोशिश कर रहे हैं क्या यह गलत है तो पता है हर साल नवेंबर के महिने में हमारे यहां एक बिजनेस इवेंट होता है तो पिछले साल भी 200 C हो आये थे इस नवेंबर में भी यह होगा और वो आते हैं देखते हैं कि कैसे इशा फाउंडेशन बिना किसी अर्चन के चलता है तरह-तरह की गतिविदियां होती है सारे के सारे वॉलेंटियर्स हैं आपको पता है वॉलेंटियर कौन होता है वो जिससे काम की ट्रेनिंग नहीं दी गई होती है वो बेहत dedicated हैं, पर उन्हें उस काम की training नहीं दी गई है और आप उन्हें नौकरी से नहीं निकाल सकते क्योंकि वो volunteers हैं अगर आपने उन्हें नौकरी दी होती, आप उन्हें निकाल सकते, वो volunteers हैं, कैसे निकालें, नहीं निकाल सकते तो उन्होंने ये देखा और बोले, सद्गुरू, हम IIT और IAM से सबसे बढ़िया लोग चुन कर ले के आते हैं लेकिन आप सिर्फ volunteers के साथ काम कर रहे हैं और आपका organization हमारी कंपनियों से बहतर काम कर रहा है, ये कैसे हो रहा है? मैंने का देखे, आप सब लक्ष को लेकर dedicated है यहां मैंने लगातार लोगों में ये भाव जगाया है कि आप पूरी तरह process को लेकर समर्पित हों अभी आप जो कर रहे हैं, उसे अच्छे से कीजे उनमें से ज़्यादा तर तो ये भी नहीं जानते कि मैं उन्हें कहां लेकर जा रहा हूँ, ठीक है? वो बस किसी project पर काम कर रहा है, उन्हें नहीं पता कि लक्ष क्या है मेरा लक्ष कुछ और है, अगर मैं उन्हें अभी बता तो वो हिल जाएंगे क्योंकि मेरे लक्ष इतने बड़े हैं कि वो हार मान लेंगे तो अब हमने उनमें ये बात डाल दी हैं कि आप बस इस process में पूरी तरह से भागीदारी लीजे पहले भागीदारी लेने की खुशी को जानिये सबसे पहले बिना पूरी भक्ति के भाव को लिए आप जो भी कर रहे हैं आप अपने जीवन में कुछ भी महत्वपूर्ण नहीं कर पाएंगे चाहे आर्ट हो, म्यूजिक हो, आध्यात्म हो, राजनीती हो, बिजनेस हो, कुछ भी ले लीजे बिना उस प्रोसेस के प्रती समर्पित हुए आप जो भी काम कर रहे हैं आपको लगता है आप कुछ भी महत्वपूर्ण कर सकते हैं कृष्ण बस यही तो कह रहे हैं